नमस्कार मैं हूँ वसीर मकरम हाजिर हूँ मैं इस वक्त की सबसे बड़ी खबर के साथ CIV इंडियाने उस पर योगी राज में भाजपा करकरताओं ने कि HDO की भिटाई आपको बताते कि गाज़ेपुर जिले के दिलदार नगर के बिजली बिभाग में उस वक्त हड़कम मच गया जब बीजेपी के एक तथा कथित नेता अपने दरजनों की संख्या में कारकरताओं से मिलकर बिजली बिभाग के HDO को पीड़ दिये जिसके बाद बिजली बिभाग में हंगामा मच गया वही भीड देख बीजेपी नेता अपने कारकरताओं के साथ फरार हो गया इस मामले की जानकारी होते हैं बिजली बिभाग के अधिकारी सहित सभी करमचारियों ने कारे का भष्ष कारत कर थाने पहुँचे जहां पीडित HDO रतनेश कुमार ने पांच नामजद और दरजनों अग्यात लोगों के खिलाब मुगद्मा दरजकर कारवाई की मांगी है आपको बता दे कि दिल्दानगर बाजार के वार्ड नमबर एक में ट्रांसपार्मार लगाने के लिए रात में ही HDO रतनेश कुमार जैसवाल से पुछताज करने लगे और अपशब्त का परियोग करते हुए गुसा है लोगों ने HDO को गाली गिलोज देते हुए मार पीट कर फरार हो गए जिसके बाद HDO रतनेश कुमार ने तदकाल अपने उच्चादिकारियों से सहित थाने पहुँचकर इस घटना की सूचना दिया वही पीडित HDO सहित बिजली बिभाग के करमचारी और रुच्चादिकारी थाने पहुचे और पीडित रतनेश कुमार जैसवाल HDO दिलदार नगर ने थाने में पांच नामजद सहित पंद्रा ग्यात लोगों की खिलाफ थाने में मुकदमा पंजिकरित कराया है संबन में उपजिला अधिकारी मुहम्मद कमर ने बताया कि बिजली की समस्या को लेकर विद्दुत उपकेंद्र में दरजनों की संख्या में लोग पहुँचे थे लेकिन विजली विभाग के HDO से मारपीट की सुचिना मिली है जिसके तहत दिलदार नगर थाने में मुकदमा पंजिकरित कर लिया गया है कि कठा हो गई जो भी वहां पर भुकता थे विजली बिल जमा करने आये ते या कुछ भी था यह सब के सामने वहीं गालियां देते रहे और खुदी वही आरोप लगाते रहे कि यह मेरे कार्यकर्ता को जाते सुचेक सब दूगल के गाली दे रहा था और पुलिस बुलाओ दोनों पार्टी जाएगी थाने में इस तरह के करते रहे मेरा मुबाइल चेंग युआ था मेरे पास नंबर नहीं था सब्सक्रा मुबाइल को मैंने चेंज किया था तो मैं अपने एक्सियन साब को बोला कि आप एस साब को बोलिए यहां पर तुरंत आ लाजा यह तब तक आइसो साब यह यह लोग अपना आऊ वहां से निकले मैं यह साब 75 अगर्जिघी मजीर करमी के साथ कि का का कार ये का उसके डूटी टाइम में अगर कोई दुर्वेवार होता है तो राशुका लगाने के मुखे सचीव के इस पश्ट निवदेश है और जो भी घटनाओं में जो भी धाराएं लगती हैं वो प्रसासन लगाके उन करें और इस तरह से कई जिलों में घटनाएं होती जा रही है तो यहां गाजीपुर में और हमारे सारे यहां भी कुछ दिन पहले हमारे एक जैई को भी मारा गया था तो अगर इस तरह घटनाएं होती रहेंगी तो लोगों का मनुबल बढ़ता रहे हैं वो किसी भी पार्टी क्यों हो हमें नहीं पता है और लेकिन हमारी यहीं मांग है उनके गिरफतारी हो जो भी नियम कानून के दारे में जो भी धाराएं है जैसा भी मुक्य सचिव का निर्देश हो उसका अनुपालन हो सर घटना के बाद से आपूरती बंद की गई है जो भी मेरे साथ लोग है य कि भी मेरा बंद कर्द हो गया था उसको वहला जो दो चार लोग है आप इसको जमा करो इसके बाद मेरे साथ चलो क्योंकि साच्छी वही थे घटना सब्सक्राइब कि इतने अतिकारी और प्रमशाई लोग आपके हाई है क्या है सब्सक्राइब अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी तो खबर को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथे स्क्रीन पर दिखरें घंटी को दबाएं ताकि आप तक हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें